नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेन्द्र तोमर आप सभी का स्वागत करता हूं MPOnline CSC Business Training के इस चैनल पे। यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि एमपी ऑनलाइन और सीएससी से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस हम आपको डेली यहां पर इस चैनल के माध्यम से देते रहते हैं। और यदि आप एमपी ऑनलाइन और सीएससी की कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो हमारा ऐप है Computer Gyan Kendra, उसे जरूर डाउनलोड करें। ऐप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं, बहुत सारे लोग आपकी शॉप में कुछ ऐसी फ़ोटोज़ लेकर आते हैं जिसके लिए वो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो बनवाना चाहते हैं और वो घर से ही कुछ इस प्रकार की एक फ़ोटो लेकर आ जाते हैं। तो ये एक डेमो के लिए मैं आपके सामने इमेज लेकर आ रहा हूँ। अभी यहाँ पर जब आप इसकी पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो बनाएंगे तो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो बनाते समय क्या होगा, मेन मुश्किल यहाँ पर आती है ये जो बैकग्राउंड आपको दिखाई दे रहा है, ये बैकग्राउंड को एडिट करना और वो भी सफाई के साथ एडिट करना। तो ये बैकग्राउंड एडिट करना थोड़ा सा मुश्किल सभी के लिए हो जाता है। तो आज के वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि किसी इमेज के बैकग्राउंड को कैसे आप जस्ट एक क्लिक में आसानी से सॉल्व कर सकते हैं इस प्रॉब्लम को, और पूरा का पूरा बैकग्राउंड आप आसानी से अलग कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर मैं वापस जाता हूँ गूगल पे। यहाँ पर जाने के बाद आपको एक वेबसाइट है जिसको ओपन करना है जो कि है बीजी रिमूवर। ठीक है, यहाँ पर गूगल पे जाके आप सर्च करेंगे बीजी रिमूवर तो आपके सामने एक वेबसाइट ओपन होके आ जाएगी remove dot B G, W W W dot remove dot B G. यहाँ पर अपलोड इमेज पे क्लिक करेंगे। अपलोड इमेज पे क्लिक करने के बाद जो भी इमेज, जिसको आपको एडिट करना है उस इमेज को यहाँ पर हमने अपलोड किया। इमेज अपलोड होने के बाद आप देखेंगे डायरेक्टली आपके पास वो इमेज आ गई जिसमें बिल्कुल भी बैकग्राउंड नहीं है। अब इसको हम कर लेंगे डाउनलोड। डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद ये इमेज हमारे पास ओपन होके आ गई है। तो अभी आप ये दोनों इमेज देख पा रहे हैं। ये है पहली इमेज जहां पर बैकग्राउंड है और ये है सेकेंड इमेज जहां पर कंप्लीटली बैकग्राउंड एक क्लिक में रिमूव हो चुका है। ये देखिए दोनों इमेज में आपको यहाँ पर जस्ट अंतर आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये इमेज इसमें पूरा बैकग्राउंड बना हुआ है और ये इमेज जिसमें बिल्कुल भी बैकग्राउंड नहीं है। तो अब आप इस इमेज का उपयोग करके आसानी से एक पासपोर्ट साइज फोटो क्रिएट कर सकते हैं। अगर आज का वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस वीडियो को भी लाइक they दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।